डीजीपी भूपेंद्र सिंह यादव ने सभी थाना प्रभारियों और पुलिसकर्मियों को मानव धर्म निभाने के साथ साथ जरूरतमंदों को भोजन मुहैया कराने के निर्देश दिए हैं और इसी की तर्ज पर राजस्थान पुलिस के जवान आमजन का सहयोग करते हुए गरीब और जरूरतमंद लोगों को भोजन वितरण करा रहे हैं। ऐसा ही एक नजारा देखने को मिला Jaipur शहर के नाहरगढ़ थाना इलाके में, जहां सीआईयू टीम के हैड कांस्टेबल महिपाल सिंह अपनी कॉलोनी के कुछ नौजवानों के साथ मिलकर प्रतिदिन 2000 से ज्यादा फूड के पैकेट जरूरतमंद लोगों तक पहुंचा रहे हैं।
पूरा देश है वैश्विक महामारी कोरोना से जूझ रहा है। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की ओर से पूरे देश को लॉकडाउन किया गया है। सेकंड जो लॉकडाउन किया गया है वो 3 मई तक यहाँ पर जारी है और इसी के चलते पूरा जो देश है, तमाम जो लोग हैं वो अपने घरों के अंदर कैद हैं। मगर इस कोरोना के संकट के अंदर सबसे ज़्यादा जो समस्या होती है वो होती है ऐसे श्रमिक वर्ग जिनकी दो वक्त की रोटी के लिए वो संघर्ष करते हैं और उनको दो वक्त का भोजन नहीं मिल पाता, तो सबसे ज़्यादा समस्या उनकी होती है। मगर ऐसे श्रमिकों की, ऐसे लोगों की मदद करने के लिए यहाँ पर जो नज़र कुछ लोग हैं जो हमारे साथ कुछ ऐसी संस्थाएं जुड़ी हुई हैं जो लगातार उनकी मदद कर रही है और दो वक्त की जो रोटी उनको मिलनी चाहिए उसको कहीं ना कहीं मुहैया करा रही हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने भी कहा है कि कोई भी व्यक्ति भूखा ना सोए, इसके लिए तमाम जो थाना अधिकारियों को, थाना स्तर पर तमाम जो संस्थाएं हैं, एनजीओज हैं, उनको यहाँ पर अपील की है कि वो अपने स्तर पर सहयोग करें और जो लोग भूखा सो रहा है उसको दो वक्त की रोटी मुहैया कराएं। और इसी के चलते यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि मैं इस समय नाहरगढ़ थाना इलाका पड़ता है, यहाँ पर आया हूँ। यहाँ पर एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो लगातार पिछले एक महीने से करीब 2000 लोगों को भोजन वितरण का यहाँ पर काम कर रहा है। बहुत अच्छे स्तर पर यहाँ पर ये काम है जो किया जा रहा है और ऐसे लोग जो लगातार जिनको दो वक्त की रोटी नहीं मिल पा रही थी उनके लिए यहाँ पर इस तरह की सुविधा चालू की गई है। और 2 महीने से ये एक महीने से ये लगातार भोजन वितरण का काम चल रहा है, बनाने का काम चल रहा है। खास बात यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने यह भी कहा है कि शुद्धता का सबसे ज़्यादा ध्यान रखें, क्योंकि कोरोना का जो संक्रमण है वो लोगों को अपनी चपेट में ना ले ले। ऐसे में शुद्धता के साथ सोशल डिस्टेंसिंग आपको अपनानी है और वही नज़ारा आपको यहाँ पर कैमरे में नजर आ रहा होगा। आप देख रहे हैं तस्वीरों में कि खाना बनाने के बाद उसको किस तरह पैकिंग किया जा रहा है और जो लोग यहाँ पर खाना बनाने के बाद जो पैकिंग कर रहे हैं उन्होंने हाथों में दस्ताने पहने हुए हैं ताकि किसी प्रकार का कोई संक्रमण है जिन लोगों को खाना वितरित किया जाता है उन तक ना पहुंचे। ऐसे में ये बहुत जरूरी होता है। और साथ में सोशल डिस्टेंसिंग की जो लगातार बात कही जा रही है वो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पर नजर आ रही है। इस जो मानवता का जो काम है, तो धर्म का जो काम है, उसको यहाँ पर अंजाम दे रहे हैं। हमारे साथ महिपाल जी हैं, उनसे बातचीत करते हैं कि कब से पूरा ये जो है जो मुहिम है इन्होंने छेड़ी है और कहाँ कहाँ तक इस मुहिम का जो असर है कि लोगों तक पहुंचाया जा रहा है ताकि लोगों को 2 जून की रोटी के लिए जो संघर्ष कर रहे थे उनको समय पर भोजन मिल सके। महिपाल जी,
हमें लगभग आज 26 से 27वां दिन है आज हमारा लगातार जो हम इस काम को का अंजाम दे रहे हैं, काम कर रहे हैं हम। और लोगों तक जो ज़रूरतमंद लोग हैं, जिनको नीडी हैं पूरे प्रॉपर, वो हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि यहाँ यहाँ लोग हैं, उन तक हम घर पहुँचाते हैं माल।
और जैसे हमारे कमिश्नर साहब, पुलिस कमिश्नर साहब का ये था कि गरीब से गरीब किसी ऐसा ही आदमी के पास भूखा नहीं रहे, वो उस प्रयास को हम आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं और उस काम को हम जितना कोशिश है उतना हमको बेस्ट टू बेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं।
महिपाल जी, आप खाकी के अंदर हैं, आप खाकी के एक जवान हैं और कहीं ना कहीं जिम्मेदारी होती है कि क्राइम कंट्रोल करने की, और एक दोहरी जिम्मेदारी, दोहरी भूमिका निभा रहे हैं कहीं ना कहीं आप।
खाकी से पहले हम एक इंसान हैं, हम एक इंसान हैं, उसके बाद हम खाकी हैं। और खाकी का हम आप देख ही रहे हो कि हम डीएसटी टीम अभी इन दिनों रेगुलर कार्रवाई करती जा रही है, मुलजिमों को पकड़ रही है, हम दिन भर उसमें लगे रहते हैं। उसके बाद हम ये वाला जो हमारा जो धर्म का काम, जो हम गरीबों तक ऐसा है तो जो खाना पहुंचाते हैं, उस काम को हम रेगुलर ये भी हम कंटिन्यू कर रखे हैं। और हमारा जो प्रयास है कि हम जब तक लॉकडाउन रहे तब तक इस कार्य को संपूर्ण करें और जरूरतमंदों तक खाना पहुंचाने का हम पूरा पूरा प्रयास करें। और ये हमारे राजस्थान पुलिस, Jaipur पुलिस, जो ये इनका प्रयास है कि कोई भूखा नहीं रहे, भूखा नहीं सोए। हमारे पुलिस कमिश्नर साहब का भी एक यही है कि कोई गरीब ऐसा है भूखा नहीं सोए, उसको हम आगे बढ़ाने का प्रयास करें।
हमारे साथ यहाँ पर कुछ लोग और भी हैं जो इस मुहिम में अपनी भागीदारी निभा रहे हैं। अजय जी हैं, उनसे बातचीत करते हैं। अजय जी, किस तरह की जो मुहिम है Jaipur पुलिस के साथ मिलकर के आप कर रहे हैं और Jaipur पुलिस लगातार इस दोहरी भूमिका को निभा रही है,
सबसे पहले तो धन्यवाद देना चाहता हूँ भाई महिपाल जी गुजर का, जो कमिश्नर साहब की टीम के अंदर है। उनकी प्रेरणा से ये सारा काम हो रहा है। हम सब मोहल्ले वाले, आस पड़ोस के लोग इसमें अपनी भागीदारी निभा रहे हैं। कोशिश करेंगे कि 3 तारीख के आगे भी अगर ये जारी रहता है तो और चलाएंगे इसको।
किस तरह का आपने देखा होगा, आप हर गली मोहल्ले में गए होंगे, किस तरह की समस्याएं आ रही है आप?
सर, हमारा काम तो निरंतर सबको भोजन वितरित करने का है, फिर भी कोई कमी बेसी अगर पड़ती है तो रोज कभी 200 पैकेट एक्स्ट्रा करना, कभी 300 पैकेट एक्स्ट्रा करना, इस तरह से हम बढ़ाते जाते हैं।
तो अब तक कितने लोगों को आप वितरण कर चुके हैं खाना?
सर, हमने शुरुआत करी थी 1000-1200 पैकेट से, वो 1200 पैकेट बढ़ते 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 अब कम से कम 1700 2000 तक पहुंच रहे हैं और आगे भी जैसे जैसे जरूरत पड़ती है तो बढ़ते हैं।
तो बिल्कुल जो ये मुहिम है लगातार जारी रहेगी, जब तक लॉकडाउन रहेगा तब तक इन लोगों का कहना है कि जो खाना वितरण का काम है वो जारी रहेगा और होना भी चाहिए जरूर, क्योंकि मानवता ही परोप धर्म है। और इसी के चलते यहाँ पर Jaipur पुलिस के जो जवान हैं, यहाँ पर जो महिपाल जी जो दोहरी भूमिका निभा रहे हैं, यहाँ पर दिन में ये लोग हैं जो पुलिस की भांति यहाँ पर पुलिस में रह करके और लगातार क्राइम कंट्रोल में लगे हुए हैं। लगातार जिस तरीके से शराब तस्कर इन दोनों सक्रिय हो गए उन पर कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और उसके बाद कहीं ना कहीं उन लोगों तक उसके बाद ये खाने पहुंचाने की यहाँ पर एक मुहिम है जो लगातार इन्होंने छेड़ रखी, जिसको यहाँ पर वो निभाते हुए नजर आ रहे हैं। कैमरा पर्सन रामकृष्ण सैनी के साथ यादविंद्र शर्मा, A1 TV news.